अस्सलाम स्टूडेंट्स, हम कंटिन्यू करेंगे फिर से Identification का पार्ट यानी शनाख्त का, जो कि आजकल का हमारा टॉपिक है, जिसमें हमने पार्ट वन पार्ट टू को पढ़ लिया है। उसके अंदर मैंने आपको मेंशन भी कर दिया है कि पार्ट वन के अंदर कौन कौन से टॉपिक कवर हो रहे हैं और पार्ट टू में कौन कौन से टॉपिक कवर हो रहे हैं, वो हमने बता दिया है आपको। और आज part 3 हम कवर करने की कोशिश करेंगे और इसके जो सब हेडिंग रहेगी वो है डिटर्मिनेशन ऑफ एज, यानी कि Identification by determination of age या Identification by age. इसके ज़रिए से, है ना, एज के यानी उम्र के ज़रिए से या आयु के ज़रिए से किस तरह किसी की, है ना, इंसान की शनाख्त की जा सकती है। तो फ्रेंड, हम जैसे देख रहे हैं कि इसमें लिखा है the age of person और individual up to about twenty five years, यानी कि किसी भी शख्स की उम्र जो कि तकरीबन ट्वेंटी फाइव ईयर तक की हो, है ना, एक या दो साल के रेंज या फ़र्क के साथ, है ना, जो है कुछ फॉलोइंग डेटा जो दिए हुए हैं के ज़रिए से मालूम किया जा सकता है। ठीक है, पच्चीस साल की उम्र को मालूम किया जा सकता है और उस पच्चीस साल की उम्र के दरमियान में एक एक या दो साल का ही फ़र्क होगा, ठीक है ना, जो एक अंदाज़ा लगाया जाएगा किसी की उम्र का, है ना, ये जो बॉडी मिली है, ठीक है, या जो ये ज़िंदा शख्स है अपने उम्र को कुछ बता रहा है लेकिन एग्जैक्ट इसकी उम्र क्या हो सकती है, ठीक है ना, तो उसको किसके ज़रिए से मालूम किया जा सकता है, है ना। वो दो तीन चीज़ें जो हैं, फला जो डाटा है जो आपके सामने ये प्रेजेंट हो रहा है, यानी कि क्या, the teeth the teeth of person, यानी किसी शख्स के अगर दांतों को देखा जाए, है ना, और उसके ज़रिए से क्या है कि वो मालूम किया जा सकता है कि इस शख्स की या इस पर्सन की एज क्या है। उसके अलावा ऑसिफिकेशन ऑफ the bone है, यानी कि जो प्राइमरी सेंटर होते हैं जब इंसान बच्चा डेवलप होता है रहम मादर में, तो उसके प्राइमरी सेंटर डेवलप होते हैं और वहीं पर ही क्या होता है बोन का ओसिफिकेशन होता है कि तो उसके ज़रिए से मालूम हो जाएगी कि इसको खासतौर से एक्सरे के ज़रिए से मालूम करेंगे कि अगर कोई बच्चा है तो उसका प्राइमरी सेंटर अगर मान लीजिए क्लेविल का क्लेविकल का या मान लीजिए फीमर का या स्टर्नम का मान लीजिए, तो उसमें ये देखा जाएगा कि ये किस एज में है ना, जो इंट्रायूटेराइन लाइफ होती है किस एज में ये क्या होता है कि मादर रहम में ये डेवलप होते हैं, ठीक है ना, इसको एक ज़रिए ज़रिए से मालूम किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर मान लिया कि अगर जो है क्लेविकल सबसे पहली बोन जो ओसीफाई होती है वो क्लेविकल होती है, तो अब ये ज़ाहिर सी बात है कि इसका मतलब वो बहुत ही अर्ली एज होगी, उम्र होगी, है ना, उस बच्चे की जो कि मतलब उसके अंदर बोन का ओसिफिकेशन होगा, उसके ज़रिए से मालूम हो जाएगा कि वो बच्चा बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं था, छोटा ही था, ठीक है। अब उसके अलावा देखें कि हाइट और वेट, है ना, अब द इंडिविजुअल किसी शख्स की हाइट और वेट के ज़रिए से भी मालूम कि उसके उम्र का अंदाज़ा लगाया जा सकता है, ठीक है। अभी हम लोग जो पीछे हमने हम जो स्टडी किया था वो तो हाइट एंड वेट वहाँ पे मेंशन था चिल्ड्रन, है ना, बच्चे में हाइट एंड वेट का ताल्लुक से वहाँ पर मेंशन था। यहाँ पर किसी इंडिविजुअल कोई शख्स है ना, एडल्ट के एज का में है तो उसके हाइट एंड वेट के ज़रिए से मालूम किया जा सकता है, है ना, कि इसकी उम्र क्या हो सकती है या क्या रही होगी या क्या होनी चाहिए, इसके ज़रिए से हम मालूम कर सकते हैं। और फिर करें मिसलिनियस में जैसे बहुत सारे पार्टिकुलर्स आ जाएंगे, इसमें इंक्लूड्स है कि बर्थ रिकॉर्ड है, ठीक है, ये सब चीज़ें क्या है के ज़रिए से मालूम हो जाएगी, है ना, कि एक इंसान की क्या है एज कितनी है। तो स्टूडेंट्स में मिसलेनियस में हम और भी जानेंगे और इसमें पढ़ेंगे, है ना, तो उसमें यही चीज़ें आएंगी। ख़ास तौर से अगर देखा जाए तो उसमें एक बर्थ सर्टिफिकेट आएगा, फिर दूसरा है क्या एज ऑफ पुबर्टी, है ना, किसी इंसान की या चेंजेस ड्यूरिंग ओल्ड एज, जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तो क्या क्या चेंजेस आती हैं ना, तो चेंजेस को देखने के बाद मालूम हो सकता है कि हाँ ये इंसान नौजवान था या टीन एज का था या कि बूढ़ा था या शेख था, है ना, या कि जो है इसका किस उम्र की किस स्टेज में था, ये इसके ज़रिए से क्या है कि स्टूडेंट मालूम किया जा सकता है। तो आइए स्टूडेंट हम लोग बात कर रहे थे कि जो है उम्र का अंदाज़ा कितनी चीज़ को लगाया सकता है। तो उसमें आपने देख लिया पहला क्या है कि टीथ है ना, दांत का, दांत का मतलब क्या कि किस उम्र में, है ना, किस एज में कौन सा दांत, है ना, उगता है, यानी कि पैदा होता है या है ना, ग्रो करता है, ठीक है ना, जबड़े के अंदर, तो इसे करें यानी कि इरप्शन ऑफ द टूथ, ठीक है ना, या टीथ। तो इसके ताल्लुक से अब हम लोग सबसे पहले बात करेंगे नंबर वन पॉइंट जो है वो टीथ ऑफ इरप्शन। कह रहे कि जो है एज को एस्टिमेट करने के लिए, उसके एक उम्र मुतय्यन करने के लिए, है ना, दांत के ज़रिए से ये बहुत ही आसानी से अगर ज़रूरी हो जाता है, है ना, कि ये कि ये दांत जो है के ज़रिए से इस बंदे की या इस इंसान की क्या एज है, क्या उम्र है, उसको कह रहे हैं कि ये मालूम किया जा सकता है। और वो कैसे, किस किस ज़रिए से, है ना, ये एक नंबर एक तो है the difference between the two set of the teeth, यानी कि ऊपर के जो दांत है यानी अपर जा और दूसरा लोअर जा, यानी कि दोनों जो सेट हैं, है ना, उसके ज़रिए से मालूम किया जा सकता है कि अगर उसका स्टडी करने के बाद, है ना, कि किस एज में कितने दांत होने चाहिए, ठीक है ना, उसको मालूम किया जाता है। और फिर the time of their eruption, फिर किस एज में, है ना, किस उम्र में जो है कि जैसे इंसीजर है तो किस उम्र में डेवलप होता है, पैदा होता है, है ना, इरप्शन होता है इसका, या मान लिया कि मोलर है या प्री मोलर है तो किस एज में इसका डेवलपमेंट होता है, है ना, किस एज में ये इसका इरप्शन होता है, तो इसको जो है क्या है the time of their eruption, इसके ज़रिए से मालूम किया जाता है। और फिर कह रहे कि जैसा पीरियड है कि ये बोन जो है वो टीथ जो है कब कैल्सीफाई हो जाती है, यानी कि कब मुकम्मल तौर से वो कैल्सिफिकेशन, जब आप टीथ का बहुत करिए कोई एक बार जो है एनाटॉमी उसकी पढ़ लीजिएगा, है ना, कि टीथ का जो है तो आपको क्लियर हो जाएगा कि ये कैसे कैल्सिफिकेशन उसका होता है। और करें कैल्सिफिकेशन को भी ये मालूम किया जाएगा कि कब कैसे, वो एक्सरे के ज़रिए से, एक्सरे एग्जामिनेशन के ज़रिए से ही ये मालूम हो सकता है या मालूम किया जा सकता है। अब ये टू जो ऊपर बात चल रही थी, यानी कि टू द डिफरेंस मालूम किया जाता है two sets of the teeth, यानी दांत के जो दो सेट्स हैं खासतौर से उसमें जो आ रहा है आगे क्या है, एक टेम्परेरी है ना, और दूसरा क्या है परमानेंट। टेम्परेरी मतलब ये होता है आरजी, या इसी के डिसिडुआस या मिल्क टीथ कहते हैं ना, कि दूध के दांत, ठीक है ना, जो होते हैं वो उसको टेम्परेरी टीथ कहते हैं, ठीक है ना, क्योंकि इस दूध के दांत जो होते हैं वो तब तक रहते हैं, है ना, अर्ली स्टेज तक रहते हैं। उसके बाद फिर क्या होता है कि वो टूट करके फिर उसका परमानेंट जो टीथ होता है उसका एरप्शन होता है। तो हम आगे अभी पढ़ेंगे कि कौन सा दांत है ना आ, का, का जो है कब कब पैदा या कब कब इरप्शन उसका होता है। तो स्टूडेंट हम लोग देखते हैं फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर जिसे फोर इंसीजर, यानी कि इंसीजर जो कि बिल्कुल सामने के दांत होते हैं, है ना, दो ऊपर में और दो नीचे में, तो दो दोनों चार, है ना, ये दोनों ऊपर के नीचे के मिलाने के बाद यानी अपर जा के दो और लोअर जा के दो, ठीक है। ख़ासतौर से ये देखिए आप तस्वीर, ये देखिए यहाँ पर आ, ये अपर जा है ना, ये है अपर जा है, तो इसके दो यानी ये, और फिर लोअर जा दो, एक ये दो, ठीक है ना। तो इसको अगर काउंट करेंगे कितना हो जाएगा, दो दो टू टू फोर। तो ये क्या है, ये सेंट्रल इंसीजर ही है, है ना। अभी ये इसके अंदर दिखाया आपने तस्वीर के अंदर, और अभी इसको हम और तफसील से पढ़ेंगे तो और इसको समझने की कोशिश करते रहेंगे, ठीक है ना। फोर इंसीजर जिसे बताया, और फिर बताया टू कैनान्स, है ना, टू कैनान यानी कैनान्स वो दांत जो नोकीले होते हैं ना, जिससे क्या होता है कि कटिंग के लिए होता है। तो जैसे ये कैनान है, ये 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 कैनान जैसे है ना, ये ये कैनान है और ये वाला कैनान, ठीक, ये ये ये, ये कैनान देखिए आप, और एक कैनान एक ये वाला, ठीक है ना। ये क्या है, दो ऊपर में है और दो कितना नीचे, एक ये और एक ये, तो टू टू फोर है ना, ये दो ऊपर के दो नीचे के, तो ये हो गए स्टूडेंट। अब हम लोग इस तरह समझ लीजिएगा। और फोर कहते हैं मोलर्स होते हैं, यानी कि फोर मोलर, यानी कि क्या किया कि फोर इंसीजर हो गए, दो कैनन्स हो गए और फोर मोलर्स। तो इन्हीं का सबका अगर इक्वल करेंगे कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। यानी कि अपर पार्ट में कितने हुए, टेन, और लोअर पार्ट में कितने हुए, टेन। तो टेन टेन ट्वेंटी। यानी कि क्या समझ में आया कि जो है जो टेम्परेरी टीथ होता है उसकी तादाद कितनी होती है स्टूडेंट, याद रखिएगा ट्वेंटी है ना, उसके नंबर ऑफ टीथ कितने होते हैं टेम्परेरी के, ट्वेंटी, ये आप याद रखिएगा। और फिर हम बात करते हैं परमानेंट टीथ की। परमानेंट टीथ में है ना कि परमानेंट टीथ कितने टोटल होते हैं, इसका है कि there are thirty two in number है ना, बत्तीस होते हैं, क्या नहीं कर, जैसे कहते हैं बत्तीस से दांत तोड़ देंगे, है ना। बहुत सारे मुहावरे बोलते थे तो कि तुम्हारे जो जैसे कि कोई फिल्म थी अमिताभ बच्चन की, शायद मुझे याद है, तो उसमें कहता है गंगा जमुना सरस्वती शायद उसका नाम था, उसमें कहता है कि तुमने मेरे बचपन का दांत तोड़ा है और मैं तेरा जो बत्तीस ही दांत तोड़ दूंगा, यानी जब वो बड़ा हो जाएगा तब, ठीक है ना। तो यही है परमानेंट टीथ, यानी कि कितना हो रहा है टोटल इन नंबर, बत्तीस, थर्टी टू। फॉर एग्जाम्पल इसमें कह रहे हैं कि बता रहे हैं कि फोर इंसीजर होता है, ठीक है ना, और टू कैनाइंस होते हैं, और four molars, so four pre molars हुआ, और सिक्स मोलर्स। तो यानी इसका काउंट करके देख रहे हैं कितना हो रहा है, ये सिक्सटीन आ रहे हैं, सिक्सटीन है ना एक अब एक सेट में, यानी कि अपर जा में। और अगर लोअर जा में लाएंगे तो sixteen, sixteen plus sixteen, thirty two teeth हो जाएंगे। अब ये करेंगे the time of eruption teeth give a good indication of age up to the eighteen to twenty five year. अभी जैसे बताया था कि अठारह से पचास पच्चीस साल के दरमियान का अगर एज मालूम करना हो तो जो इरप्शन होते हैं ना टीथ का, तो इसके ज़रिए से आसानी से मालूम किया जा सकता है और एग्जैक्ट जो डाटा मिल सकता है कि उसके उम्र क्या रही होगी या क्या उम्र होनी चाहिए, है ना, इस एज के जो टीथ इरप्ट हो रहे हैं। फिर करेगी difference between temporary and permanent. अभी टीथ की बात आगे और चलेगी, है ना, लेकिन यहाँ पर शायद वो हेडिंग का कुछ हुआ हुआ कि वो पहले यहाँ पर ही आ गई डिफरेंस, जबकि इसको बाद में आना चाहिए। Difference between temporary and permanent teeth. Temporary teeth क्या होता है, जैसे स्मॉल होते हैं, नैरो होते हैं, लाइट होते हैं, है ना, और डेलिकेट होते हैं, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, इसलिए टेम्परेरी कहा जा रहा है कि ठीक है, इस साइज़ में भी होता है। अभी बिग होंगे, बड़े होंगे, हैवी होंगे, स्ट्रॉन्ग होंगे, तो यानी कि जो एक तरफ होगा उसका दूसरा अपोजिट वो उसमें चला है। अब crowns shine white in colour, ठीक है ना। अब जब इसको आप देखेंगे टूथ के, है ना, टीथ की एनाटमी देखेंगे तो उसमें आपको नज़र आ जाएगा कि क्राउन्स किस जगह पर होता है। और फिर इसमें भी क्या है, क्राउन्स क्या था कि वाइट होते हैं और कलर होते हैं, या आइवरी होते हैं या वाइट इन कलर में होते हैं। और नंबर तीसरा पॉइंट देख, देखते हैं कि junction of the crown with flank, है ना, ये क्या है। और often junction of the crown not often have a ridge, तो इसके अंदर एक बिल्कुल फ्रैंक होते हैं, उसके अंदर क्या होता है, रिजेस पाई जाती है। नेक मोर जो टेम्परेरी में नेक जो है मोर कंस्ट्रक्टेड होते हैं और इसमें नेक लेस कंस्ट्रक्टेड होते हैं। तो स्टूडेंट बाकी चीज़ें आपको स्टडी कर लीजिएगा, है ना, और ये इजी है, कोई मुश्किल नहीं है। बाकी ये टेम्परेरी टीथ की है ना, ये आपको क्या है कि एक एनाटमी थी, है ना, जो कि मैंने इसको समझाने की कोशिश किया कि ये इंसीजर कहाँ पर है, लेटरल इंसीजर किधर है, कैनाइन किधर है, फर्स्ट मोलर कहाँ है और सेकंड मोलर कहाँ है। तो यानी कि याद करके जो फर्स्ट जो है वो क्या है, यहाँ पर इंसीजर जो ये दो आपको दिख रहे हैं, यानी ये दो और ये दो, ठीक है ना। ये पहले जो इरप्शन होता है वो कितना होता है, इंसीजर, लोअर इंसीजर का सबसे पहले किसका इरप्शन होता है, लोअर इंसीजर का, है ना, ये होता है जो टेम्परेरी टीथ में होता है। अब स्टूडेंट उसी की ही कंटिन्यूशन है कि मोलर आर यूजुअली लार्जर और इसमें pre molars which replaces the temporary temporary molars को ये रिप्लेस करते हैं आर यूजुअली स्मॉलर होते हैं, है ना, क्योंकि वो ऑलरेडी पहले इसमें मोलर इसमें रहता है, ठीक है ना, और उससे पहले प्री मोलर को उगना है तो जाहिर सी बात है कि वो तो वो बड़ा साइज़ में होगा और इधर जब परमानेंट में आएगा तो वो धीरे धीरे निकलने की कोशिश करेगा तो वो दबा हुआ रहेगा, ठीक है। फिर वो क्या करता है, उसको रिप्लेस करते हुए धीरे धीरे रिप्लेस करता जाएगा फिर, है ना, वो परमानेंटली फिर उसकी जगह ले लेगा। अब स्टूडेंट यहाँ से जो असल बात थी जहाँ भी आपने पढ़ा था, है ना, कि इसमें एक बीच में बात आ गई थी कि ये वाला जो है पोर्शन ये परमानेंट टीथ के बारे में थोड़ा, है ना, फिर बीच में different different difference between temporary and permanent teeth के ताल्लुक से बात आ गई। असल जो है बात वही थी, परमानेंट टीथ के बाद जो है जो हेडिंग होगी वो ये होगी, यानी कि टाइम ऑफ इरप्शन क्या टेम्परेरी टीथ की टाइम कब कब उगता है, है ना, कब इरप्ट होता है और इरप्शन टाइम इसके बारे में हम बता रहे। देखिए सबसे बताया पहले मैंने आपको बताया कि सेंट्रल इंसीजर जो है जो लोअर में है वो किस मंथ में इरप्ट होता है उसका सिक्स टू एट मंथ में, है ना, इस मंथ के दरमियान इसका इरप्शन होता है। अब दूसरा देखिए सेंट्रल इंसीजर अपर, एक तो अपर हो गया, ठीक है ना, सिक्स सबसे पहले अपर में हो रहा है सिक्स टू एट मंथ में, और सेंट्रल इंसीजर है ना, ये सही सेंट्रल इंसीजर लोअर में हो रहा है ना, मैंने बताया सबसे पहले कहाँ पे डेवलप होता है, लोअर जा में, है ना, जो टीथ का सबसे इरप्शन कहाँ होगा, लोअर जा में होता है। और सेंट्रल इंसीजर वो सबसे किस एज में होते हैं वो, सिक्स टू एट मंथ में होते हैं। और फिर स्टूडेंट सेंट्रल इंसीजर अपर में जब होता है वो किस एज में होते हैं, वो इरप्ट होते हैं सेवन टू नाइन मंथ में होते हैं। जो लेटरल इंसीजर होते हैं अपर में वो कब होते हैं, सेवन टू नाइन मंथ में होते हैं, ठीक है ना। तो यानी कि सेंट्रल इंसीजर और लेटरल इंसीजर एक तरह का ये क्या है, ये दोनों साथ में उग रहे हैं, यानी सेवन टू नाइन मंथ में ये भी होते हैं, सेवन टू नाइन मंथ में ये भी उग रहे हैं। और फिर लेटरल इंसीजर जो लोअर साइड में है वो टेन टू ट्वेल्थ मंथ में होता है, और फर्स्ट मोलर जो इरप्ट होता है वो ट्वेल्व टू फोर्टीन मंथ में इरप्ट होता है, और कैनाइंस जो होते हैं सेवनटीन टू एटीन मंथ्स में इरप्ट होता है, और सेकंड मोलर जो होता है वो ट्वेंटी टू थर्टी मंथ में इसका इरप्शन होता है। तो अब ये जाहिर सी बात है कि कोई ऐसा है ना बच्चा मिला, ज़ाहिर बात है कि टेम्परेरी टीथ है तो दूध का दांत है तो बच्चों में ही मिलेगा। अब ऐसा बच्चा मिला जिसकी जो है हम उसके अंदर उसको मुलाहिज़ा किया कि जो है ये सेंट्रल इंसीजर ही जो है लोअर थे तो ही उसका जो इरप्शन हुआ है, तो उसके ज़रिए से मालूम किया जा सकता है कि हाँ इस बच्चे की एज जो है near about six to eight month के दरमियान ही रही होगी, है ना, या सात मंथ हो साढ़े छः साल की हो सकती है ना, या साढ़े सात साल का हो सकता है, या पूरा एग्जैक्ट आठ साल का हो सकता है। तो इसी दरमियान ही क्या करेगा, वैरी करेगा, तो इसके ज़रिए से उसका एज मालूम किया जाता है कि हाँ कुछ है साढ़े सात या आठ जो भी साल का हो सकता है वो, ठीक है ना। तो स्टूडेंट ये था टेम्परेरी टीथ का। परमानेंट टीथ है उसका इरप्शन टाइम कब कब होता है, ठीक है। टेम्परेरी आपने अगर पढ़ लिया अच्छे से तो परमानेंट को भी पढ़ना आसान है। बस इसमें क्या है क्योंकि वो उसमें ट्वेंटी होते हैं, है ना, अब इसमें जो है ट्वेल्व और ऐड हो जा रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा और ज़्यादा चीज़ें चीज़ रहेंगी, बाकी तो आसान है और मुश्किल नहीं है। जैसे ये परमानेंट टीथ के ना फर्स्ट मोलर सबसे पहले किसका इरप्शन होता है, जो है परमानेंट टीथ में सबसे पूछा अब तो एम सी क्यूज भी में अगर ये क्वेश्चन आएगा कि परमानेंट टीथ में सबसे पहले किस एज की उम्र में, है ना, सबसे पहले एज जो मान लीजिए छः से सात साल की उम्र में, तो कौन सा जो है ना टीथ जो है का इरप्शन होता है, तो वो क्या करेंगे फर्स्ट मोलर का इरप्शन होगा, ठीक है ना, वो परमानेंट होगा। और अगर उसमें पूछा जाएगा आपका टेम्परेरी टीथ में तो आपका ये लोअर इंसीजर है ना, सब फर्स्ट इरप्शन में लोअर जो है इंसीजर जो होते हैं वो पहले क्या करते हैं कि उनका इरप्शन होता है। अब स्टूडेंट हम लोग बात कर लेते हैं कि सेंट्रल इंसीजर का कब इरप्शन हो रहा है, वो सेवन टू एट मंथ के इस साल में हो रहा है। अब देखिए वहाँ पे ईयर ज़्यादातर वहाँ पे मंथ से और यहाँ पे सब चीज़ क्या है ईयर्स में हो गई, यानी कि छः साल के छः सात साल के दरमियान में जब इस बच्चा पहुँचेगा तो वो क्या होगा, उसका टीथ जो है उसका दांत वो परमानेंट की उसमें इख्तियार करता चला जाएगा, यानी परमानेंट होता चला जाएगा वो। अभी इसमें देख लीजिएगा लेटरल इंसीजर कितना है, आठ से नौ साल के दरमियान में उगता है ये। और फर्स्ट प्री मोलर बाइकस्पिड भी जिसे कहते हैं, ये नाइन से इलेवन के मंथ के दरमियान उगता है। और second pre molar ten to twelve, और कैनाइंस जो है eleven to twelve, second molar twelve to fourteen, और थर्ड मोलर है ना सेवनटीन टू ट्वेंटी वन, यानी कि थर्ड मोलर जो कि विजडम टीथ होता है, और जब से लास्ट में उगता है इसके बाद फिर कोई दांत नहीं उगता है ना। और कुछ लोगों में केसेस में होते हैं कि जिनको और भी ज़्यादा होते हैं दांत, है ना, लेकिन मोस्टली जो है जो केसेस होते हैं वो थर्टी टू के ही होते हैं। जैसे अगर थर्ड मोलर किसी को आ गया तो उसे वो विजडम टीथ भी कहते हैं, यानी कि अब उसे अकल के दांत आ गए हैं, और अब जो है उसे अगर फिर भी वो कुछ ऐसी बचकाना हरकत कर रहा है तो उसको यही कहा जाता है, है ना, मुहावरे में कि ये अभी लगता है कि अकल के दांत नहीं आए हैं। तो स्टूडेंट हमने अब इसको भी स्टडी कर लिया है ना। अब आगे जो आने वाला है वो है कुसरिस ट्रायंगल, यानी एक साइंटिस्ट थे कुसरिस, है ना, उनने एक फार्मूला दिया। फार्मूला क्या दिया कि कब जो है किस एज में कौन कौन से टीथ क्या कहते हैं इरप्शन इरप्शन होता है उनका, ठीक है ना, वो क्या कहते हैं ग्रो करते हैं। अभी आप इसको और आसानी समझेंगे जब मैं एक एक चीज़ का हाईलाइट करके आपको बताऊंगा। अभी बता रहे हैं कि ये कहाँ कहाँ पे इसका इस्तेमाल, कैसे इसको मतलब जो है हम समझेंगे। ये जो दिया है देखें ना, अपने नंबर पढ़ लें, जैसे नंबर ये पढ़ रहे हैं आप, नंबर वन से सेंट्रल इंसीजर है, है ना, और फिर नंबर टू लेटरल इंसीजर है, नंबर थ्री कैनाइन है, और फिर नंबर फोर प्री मोलर है, है ना, नंबर टू पाँचवें पे नंबर सेकंड देखा प्री मोलर है, और सिक्स में देखिए फर्स्ट मोलर है, और यहाँ अब इधर देख रही एज इन, ये क्या है, ये ये पूरा एज है, ठीक है ना। और कह रहे हैं कि ये इन ईयर्स यानी कि छः साल की अगर उम्र में है तो कौन सा टीथ पहले पैदा होगा, है ना, इरप्ट होगा। तो कह रहे हैं सिक्स, सिक्स यहाँ देख रहे हैं, तो अब यहाँ पे हम चले आएंगे, क्या है ये, ये वाला सिक्स है ना, ये यानी कि सिक्स वन फर्स्ट मोलर, यानी कि इसके अंदर क्या हो रहा है कि सिक्स के अंदर जो है एज के अंदर तब पहले कौन सा पैदा हो रहा है, फर्स्ट मोलर दांत है ना, इरप्ट कर रहा है। अब ऐसी स्टूडेंट आप देखिए कि छः से छः साल सात साल की उम्र है, ठीक है, ये मान लीजिए सात साल की उम्र है। अब सारे इसको हटा देता हूँ, बारी बारी से इसे देखेंगे तो आसानी रहेगी। अब जैसे मान लीजिए सात साल की उम्र है, ठीक है ना, सात साल की उम्र में पहले क्या हो रहा है, तो हम जब चले आएंगे इस पर सिक्स पर, सिक्स का यहाँ पर देखेंगे कौन सा है स्टूडेंट, फर्स्ट मोलर ये पैदा हुआ, ठीक है। और उसके बाद फिर नंबर वन, नंबर वन पे क्या आ रहा है स्टूडेंट, ये सेंट्रल इंसीजर, यानी कि सेंट्रल इंसीजर है ना, ये हुआ। तो यानी कि सात साल की उम्र में फर्स्ट मोलर का इरप्शन हो रहा है, है ना, और उसके बाद फिर किसका हो रहा है, इसमें कह दिया कि सेंट्रल इंसीजर। तो इस तरह से आप समझ लीजिएगा स्टूडेंट, है ना। अभी हम इसको अगर और इलेबोरेट करेंगे, अभी हम चलिए उसको देख लेते हैं कि इस फार्मूले के अंदर क्या कहा जा रहा है। यानी कि the the single column at the left hand side है ना, इंडिकेट एज इन ईयर्स। ये बताता है कि जो लेफ्ट साइड में है, है ना, ये वाला हिस्सा, तो वो क्या बताता है, एज को बताता है। और फिर कहते हैं रेस्ट ऑफ द कॉलम, यहाँ पे वो छूट गया है ना, यहाँ पे बढ़ा लीजिए आप rest, the rest of the column है ना, indicate the column indicate the out है ना, outer in which the teeth appear, कि यानी वो चीज़ बताता है कि किसके अंदर जो है टीथ अपीयर होते हैं ना, यानी जॉस के अंदर। तो देखिए यहाँ सिक्स है, फिर उसके सेवन उम्र में आई तो सिक्स के बाद वन आ रहा है, फिर एट में आई तो सिक्स वन टू आ रहा है, है ना। फिर नाइन एज की में एज में आई है तो नाइन ईयर्स आ रहा है, सिक्स वन टू फोर आ रहा है। इसको भी अभी हम और आपको बताएंगे, क्लियर करेंगे। और इसके तो which the teeth appear, किस में अपीयर है। फॉर एग्जाम्पल अब करेंगे एक मिसाल दे रहे हैं, मिसाल क्या दे रहे हैं कि ये कि जो है at the age of nine year, मान लीजिए आपने नाइन ईयर को ले लिया, ठीक है स्टूडेंट, यानी कि ये नाइन ईयर अगर हम आ जाएं, यानी क्या ए किधर गया, एक मिनट, नाइन ईयर्स ये इधर हम लोग आ जाए, ठीक है, यानी कि ए ये आ गया, हम ये लोग इसको ले लेते हैं, एक एग्जाम्पल समझ रहे हैं, एग्जाम्पल समझिए फिर आपको आसानी हो जाएगी। नाइन ईयर्स एज का ले लिया। अब ये कह रहे हैं कि जो है अब आगे अगर चल रहे हैं, नाइन ईयर का एज का ले लिया। अब इसमें कितना देख रहे हैं आप कि नाइन ईयर में एज में हम देख रहे हैं कि यहाँ पे सिक्स है, वन है, टू है, फोर है। अभी आप देखिए मालूम हो जाएगा नाइन ईयर का एज है और ये यानी कि ये सिक्स जो ये है, ये सिक्स कहाँ जाएगा स्टूडेंट, ये इसमें आ जाएगा, और वन जो है ये इसमें चला जाएगा, और टू जो है ये आ जाएगा लेटरल इंसीजर में, और फोर किस में आ जाएगा स्टूडेंट, फर्स्ट प्रीमोलर में, ठीक है ना। यानी कि नौ साल की उम्र मान लिया आपने, ठीक है, तो उसमें उम्र में नौ साल की उम्र में कि कौन कौन से दांत का इरप्शन होता है, तो नंबर छः सिक्स नंबर डाल दिया, तो सिक्स नंबर में यहाँ पे क्या इंडिकेट कर रहा है, यह फर्स्ट मोलर, ठीक है स्टूडेंट, फर्स्ट मोलर ये बता रहा है, एक हो गया नाइन। और फिर दूसरा करें कि नंबर वन आ रहा है, यानी कि इस छः नौ साल की उम्र में और भी कौन कौन से दांत का इरप्शन हो जाता है, होता है, वो है नंबर एक, यानी सेंट्रल इंसीजर का भी होता है, ठीक है। फिर नंबर दूसरा क्या है कि लेटरल इंसीजर का भी होता है। फिर नंबर फोर पे क्या आ जा रहा है, फर्स्ट प्रीमोलर का होता है, ठीक है स्टूडेंट। ये इसको कट कर दिया ये गलती से लिख गया था, ठीक है। तो ये आपने देख लिया। अब इसी को ही वहाँ पे एग्जांपल के तौर पे समझाया है। अब आपको समझने की कोशिश करिए। For example at the age of nine year आपने ले लिया ये फोर टीथ है ना वुड हैव अपीयर्ड, यानी करें कि फोर टीथ, यानी कि नाइन ईयर्स ले लिया हमने। नाइन ईयर्स में अगर हम आए तो उसमें क्या देख रहे हैं, देखिए नाइन ईयर्स है तो उसमें कितना हो रहा है फोर, यानी one two three four teeth appear हो रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट, फोर टीथ अपीयर हो रहे हैं। तो यानी क्या कि at the age of nine year है ना फोर टीथ वुड अपीयर है, सिक्स वन टू फोर। अब सिक्स का मतलब बताया आपको, ठीक है, ये क्या था सिक्स में फर्स्ट सिक्स में क्या था कि जो है नाइन को सिक्स, ये यानी कि ये फर्स्ट प्रीमोलर, ठीक है स्टूडेंट। अब दूसरा ये उसमें दूसरे में क्या है कि वन है ना, तो वन यहाँ पे क्या डोनेट कर रहा है, इधर आइए तो अगर आप इधर देखिए है ना, नाइन ईयर की एज में वन आ गया, ये ये वन आ गया। अब ये वन के, के कहाँ पे, ये सेंट्रल इंसीजर, यानी कि ये इसको बता रहा है सेंट्रल इंसीजर। फिर ऐसे ही टू है और उसके बाद फोर है, है ना। और जो उसके बाद टू का वो फार्मूला जो इसका साइड में लिखा हुआ है उसको नंबर देख लीजिएगा और इधर से देख लीजिएगा, है ना, कितना नंबर पड़ा है, तो वो नंबर स्टूडेंट कर लीजिएगा। तो वहाँ पे कितना लिख के आ जाएगा कि ये इंसीजर है, लेटरल है, है ना, और फर्स्ट मोलर है। तो मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह आपको समझ में आ गया। अगर आप फिर भी फर्दर कोई कन्फ्यूजन हो तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा, इंशाल्लाह वो आपका क्लियर हो जाएगा। अच्छा, अब फर्स्ट करें कि permanent teeth to erupt first molar. अभी बताया जैसे आपका ये सिक्स मंथ के दरमियान में हो रहा है, है ना, एज की उम्र में, और फर्स्ट है ना मोलर, मोलर का इरप्शन हो रहा है। अभी third molar wisdom tooth erupts between seventy twenty five years, है ना, इस दरमियान के ना सत्रह से पच्चीस साल की उम्र में अकलमंद के अकलमंदी के दांत जो है आ जाते हैं, यानी वो थर्ड मोलर जो होता है। और करें पीरियड विच मिक्स डेंटिशन, एक ऐसा भी हालत आती है जिसके अंदर छः से बारह साल की उम्र में ऐसा होता है कि मिक्स डेंटिशन होता है, है ना। तो उसमें ये नहीं जो जो ऊपर ट्रायंगल बताएगा आपको, इस सात साल की उम्र में ये हो रहा है, आठ साल की उम्र में इतना हो रहा है, नौ साल की उम्र में ये टूथ इरप्ट हो रहे हैं। लेकिन छः से बारह साल के दरमियान कभी ऐसा होता है कि मिक्स, यानी कि आपस में क्या है कि सभी चीज़ें एक साथ निकल के आ जाती हैं, मिक्स होता है। ये all teeth appear earlier in lower jaw except lateral incisor. Lateral incisor कह रहे हैं वो पहले होता है, बाकी जितने ज़्यादा होते हैं ना सबसे पहले कहाँ से उगना शुरू होते हैं, वो लोअर जॉ से शुरू होते हैं स्टूडेंट। तो ये हमने अब तक पढ़ लिया, कुछ ट्रायंगल को पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। और ये इसका आपका एग्जाम एम सी क्यू के पॉइंट ऑफ से भी अच्छा है और पी जी पॉइंट ऑफ व्यू से भी इसके ताल्लुक से बात क्वेश्चन आता रहता है। The method use for age estimation over the twenty one year, twenty year years, यानी कि और मान लिया बढ़ती उम्र को मालूम करने के लिए और ज़्यादा है ना कि एडवांस एज के बारे में मालूम किया जाए तो गस्टाफियंस मेथड है, उसके ताल्लुक से भी पढ़ा है। अगर उसमें उन्होंने फार्मूला दे रखा है और उसको फार्मूला अगर बताते हैं तो बहुत लंबा हो जाएगा, है ना। तो आप इसको जो कुसरिस जो है वो ज़्यादा ही ज़्यादा इसका यूज़ होता है, तो उसी को ही हम लोगों ने अपने नोट में बनाया है, उसी को ही हमने पढ़ा है। अब ये करें कि दो चीज़ें एक्सेप्शन में आ रही हैं कि क्या है कि वो कि delayed dentition seen in rickets. Rickets क्या है स्टूडेंट, ये एक बीमारी होती है, है ना, जैसा कि आप लोग मालूम है इसे मर्ज़ कसाह भी कहते हैं, जिसमें बच्चों में क्या होता है कि विटामिन डी की डिफिशिएंसी की वजह से, है ना, कमी की वजह से उनकी हड्डी क्या होती है, नर्म हो जाती है और कमज़ोर हो जाती है, ठीक है ना। तो ऐसी कंडीशन में जाहिर सी बात है कि अगर कोई बच्चा है तो उसके आ, कि नौ महीने में या कि साल भर में उसका ये टीथ का अपीयरेंस होना चाहिए, लेकिन क्या है कि वो नहीं होता है ना, क्योंकि उसको बीमारी है, है ना, इस वजह से उसको जो है डिले डेंटिशन होगा, ठीक है। अब मान लीजिए किसी को अर्ली हो गया, मतलब बच्चा भी पेट में था तभी भी उसको दांत निकल आए, तो ना इसी कंडीशन क्या होता है, सिफिलिस कंडीशन में खास तौर से होता है, कंजेनाइटल सिफिलिस है, है ना। कंजेनाइटल सिफिलिस में बच्चा अगर बच्चे को सिफिलिस लग गई है ना, तो इसी कहा जाए कंजेनाइटल सिफिलिस है, यानी कि उसके मदर वो सिफिलिस थे, है ना। सिफिलिस जिसे कहते हैं कि वो कंटेजियस डिजीज़ होती है और इसका जो कॉजेटिव एजेंट होता है वो ट्रेपोनिमा पैलिडियम होता है, और ये सेक्सुअल यानी एस टी डी डिजीज़ के अंदर आता है, सरफेस इन्फेक्शन में आता है, यानी कि ये क्या है सेक्सुअल ट्रांसमिशन एक दूसरे के ज़रिए फैलती है। अब अगर कोई ऐसी मदर है जिसको ये एस टी है तो अब जाहिर बात उसका जो बच्चा होगा वो कंजेनाइटल सिफिलिस में मुब्तला होगा, तो उसके अंदर क्या होगा कि वो जो पैदा होगा तो वो उसके अंदर क्या होगा कि उसके अंदर डेंटिशन होगा, यानी कि उसके दांत निकला होगा, है ना, पैदाइश यानी कि माँ के पेट में ही उसे दांत है ना निकले हुए होंगे। तो स्टूडेंट हमने अब तक पढ़ लिया क्या कि ओसिफिकेशन, ओ सॉरी हमने पढ़ लिया एज का, है ना, ताल्लुक से, और टीथ जो है उसमें एक पार्ट जो पहला था उसको पढ़ा। अब दूसरा जो हिस्सा आ रहा है वो है ऑसिफिकेशन ऑफ द बोन, यानी कि बोन के ज़रिए से, है ना, कैसे मालूम करेंगे कि किसी की एज कितनी है या कितनी हो सकती है। यानी कि जैसे खास होता है कि क्या करें कि the bones of the human skeleton are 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 ऐसी क्या है ossified at a particular period of age, यानी कि यह हैकल इंसानी, यानी इंसानी जो ढांचा है इसके जो हड्डियाँ जो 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 हड्डियों से बना होता है, है ना, ये खास उम्र में, है ना, खास हड्डी डेवलप होती है, है ना, खास एज में, है ना, एक पर्टिकुलर एज में पर्टिकुलर क्या ना बोन डेवलप होती है, और इसमें जो प्राइमरी सेंटर से इसका डेवलप होंगी। द एज ऑफ ओसिफिकेशन, है ना, ये क्या होता है ऑफ द ये बहुत ज़्यादा मददगार होती हैं, है ना, उम्र का तयन करने में। अगर कि, किस सेंटर पे और जो है किस है ना टाइम पर कौन सी बोन का ओसिफिकेशन होता है, ओसिफिकेशन होता है, अगर ये बहुत ही मददगार होती है क्या कि उम्र को बताने के लिए। तो स्टूडेंट ये था कि जो है हमारा ओसिफिकेशन ऑफ द बोन। अब खास तौर से अभी इसमें कुछ इसको देख लीजिए, इसको मिसालें देख लीजिए, जैसे खास तौर से ये पोस्टीरियर फॉन्टेनेल होता है, वो क्या होता है, close between birth and one and half year में जो मंथ ऑफ द एज होती है, तो पोस्टीरियर फॉन्टेनेल जो है वो क्या होता है, हील हो जाता है ना, भर जाता है, ठीक है, ठीक है, क्लोज हो जाता है। अब देखा इंटीरियर फॉन्टेनेल जो तालू भी कहते हैं, ये कब क्लोज हो जाता है, ये होता है कि दो से ढाई साल के दरमियान में क्लोज हो जाता है। अब किसी बच्चे का ये चीज़ क्लोज हो गया तो ये मालूम क्या हो जा हो जाएगा कि इस बच्चे को है ना दो से ढाई साल की उम्र के दरमियान क्या है। तो ऐसी आप इसको और चीज़ों को पढ़ लीजिए। नंबर तीसरा पॉइंट, नंबर चौथा पॉइंट है ना, और द लैम्ब्रॉइडल सूचर है ना fuses at the age of कितना कितना forty four forty five to fifty years में क्या है लैम्ब्रॉइड सूचर भी कितना फ्यूज़ हो जाता है एक दूसरे में, ठीक है ना। तो इसका भी आप देख लीजिएगा, आसान है, बहुत मुश्किल नहीं है। और वही by the age of eight to ten year भी इसमें कुछ ही पॉइंट आपको याद हो जाए तो भी आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से चल जाएगा। अब इसके अंदर मिसलिनियस मिसलेनियस पार्टिकुलर्स में जो कि एज को बताते हैं, है ना, दो तो आपने पढ़ लिया, एक तो क्या था उसमें टीथ के ज़रिए से, और दूसरा क्या है कि उसके ऑसिफिकेशन ऑफ द बोन के ज़रिए से एज का मालूम किया जा सकता है, तयन किया जा सकता है। और फिर चौथा है मिसलेनियस पार्टिकुलर, उसमें क्या क्या है, बर्थ बर्थ सर्टिफिकेट, यानी किसी का अगर बर्थ सर्टिफिकेट मिल गया है ना, तो बर्थ रिकॉर्ड मिल गया और वो झूठ बोल रहा है कि नहीं मैं तो साहब जो है अभी तो बीस साल का हूँ, जबकि उसके बर्थ सर्टिफिकेट जो मिला उसमें निकल के आया कि नहीं वो नाबालिग नहीं है, है ना, उसकी उम्र तो करीब थर्टी के ऊपर बैठ रही है ना। तो ये क्या है कि इसके ज़रिए से बर्थ सर्टिफिकेट के ज़रिए से भी एज का तयन हो जाएगा। ये सब बातें इसके अंदर लिखी हैं और कुछ ऐसे ख़ास इसके अंदर है नहीं। इसको आप जब नोट बनाइएगा तो खुद ही आपको सब चीज़ें याद आ जाएंगी। और बिलो द लेवल, और फिर कहते हैं कि दूसरा ये था यहाँ पर ये एज ऑफ पुबर्टी, ये था ये ये एज ऑफ पुबर्टी है ना। The specific changes in males females at the level of puberty है ना, are also helpful in the determination. वो कैसे, जैसी बात है कि जो मेल होता है अगर बलूग़त को उम्र को पहुंचता है तो जाहिर बात है उसके ज़ेर नाफ है ना प्यूबिक हेयर्स डेवलप हो जाते हैं, और सेकेंडरी जो करेक्टर होते हैं जैसे मुस्टाच का मूछ का आना, दाढ़ी का आना, ये सब डेवलप होने शुरू हो जाते हैं। तो इसका मालूम हो जाएगा कि हाँ मेल की क्या हो गया, फीमेल है तो जाहिर सी बात उसका ब्रेस्ट वगैरह का क्या हो गया वो होना है ना, इलाज होना, और जो है है ना सेकेंडरी सेक्सुअल जो करेक्टर होते हैं वो डेवलप हो जाते हैं। तो उसके ज़रिए से भी मालूम किया जाएगा कि एज यानी कि नौजवानी की उम्र का ये इंसान पहुंच चुका था। और फिर दोस्तों देखते हैं कि the changes during old age. अब ये देखा जाए कि एक पुबर्टी एज में देख लिया आपने, है ना। अब फिर दूसरा आता है मिसलेनियस के अंडर में आ रहा है कि चेंजेस, यानी कि जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तो भी उसके बॉडी में क्या होता है कि चेंज आने शुरू हो जाते हैं। तो उसमें जो है कहते कहते the senile changes are the natural changes, ठीक है ना, यानी कि जब इंसान बूढ़ा हो जाता है कि आ, उसके बाद फिर क्या करते हैं नेचुरली है ना, कुदरती तौर पे उसके अंदर में जो है तब्दीलियाँ वाक़ शुरू हो जाती हैं। और ख़ास तौर से कि जो है चालीस साल के बाद क्या होता है कि चेहरे पर झुर्रियाँ आ जाती हैं और आर्कस सेनाइलिस जिसको कहते हैं, आर्कस सेनाइलिस है ना, यानी कि इसमें कॉर्निया के जो है तो मोहिती हिस्सा होता है ना, वो वो, वो ज़ाहिर हो जाता है, है ना। The the circular ring around the cornea जो होता है सर्कुलर रिंग वो कॉर्निया के अराउंड वो भी ज़ाहिर होना शुरू हो जाती है। यानी कि ये अलामत है कि वो इंसान क्या है कि बूढ़ा हो चुका है, है ना, या पचास साल का हो चुका है या उससे ज़्यादा उम्र का हो सकता है, है ना। तो ये इसके ज़रिए से यानी शैखूनी तब्दीलियाँ सेनाइल चेंजेस के ज़रिए से मालूम किया जा सकता है कि उसकी उम्र जाहिर सी बात है वो ना तो बच्चा है और ना ही तो वो एडल्ट है, बाकी वो क्या है लगभग फोर्टी ईयर्स के दरमियान का इंसान है वो, है ना, जिसके अंदर ये चेंजेस जो हैं वो बता रहे हैं। तो स्टूडेंट अब एक्वायर्ड पेक्युलरिटीज़ में आता है। एक्वायर्ड पेक्युलरिटीज़ किसे कहते हैं, यानी कि एक इंसान खुद से क्या करे, कुछ निशानात है ना तो अपने लिए क्या कर ले, पैदा कर ले। जैसे टैटू मार्क्स होता है, है ना, बहुत सारे लोग अपने खाली तो में तो नहीं लोग करवाते हैं ना, बस और दूसरे कौमों में लोग जो टैटू मार्क्स का उनके यहाँ चलन भी है और उसको वो इस्तेमाल भी करते हैं। तो ख़ासतौर से गैर मुस्लिम में अगर देखें तो वो अपने हस्बैंड वगैरह का नाम लिखाते लिख लेते हैं, हैं है ना, फीमेल है, अगर कोई मेल है तो वो अपने अपनी जो है प्रेमिका का कहिए या कि अपनी वाइफ का नाम लिखे रहते हैं ना। तो ये क्या है इसके ज़रिए से मालूम हो जाएगा, ज़ाहिर बात है कोई बच्चा तो लिखाएगा नहीं, है ना, अपने किसी के अपोजिट का नाम तो लिखेगा नहीं, ठीक है। तो इसके ज़रिए से मालूम हो जाएगा कि हाँ भाई ये किस जगह है ना, इसकी एज बालिग उम्र की इंसान है ये, तभी इसका जो है ना इसने इस तरह के टैटू मार्क्स वगैरह लगा सके हैं। या अगर कोई ब्लैक कलर डाई यूज़ करता है, है ना, तो उसमें भी जो है सारी चीज़ें है ना, तो उसमें इंडियन जैसे इंक है या चाइना इंक है और सूट इंक है, तो ये सब चीज़ें क्या है इस तरीके से मालूम हो जाएगी कि हाँ वो इंडियन है। अगर डाई यूज़ कर रहा है तो इंडियन, अगर उसका बाल काला है तो मालूम है कि इंडियन इंक है, चाइनीज़ इंक है, है ना। तो वो लोग अपने हिसाब से यूज़ करते हैं जो इंडियन, तो खैर सभी डाई अब का वो आ गया है ना, इंडियन में भी बहुत सारे लोग जो है अब इस्तेमाल करते हैं कि कोई ब्राउन को यूज़ करता है, कोई ज़्यादा ब्लैक करता है, कोई मेहंदी कलर भी इस्तेमाल करता है ना। तो इसके ज़रिए से भी क्या है कि मालूम किया जाएगा है ना कि ये किस कौम से या इनकी सॉरी इसका एज क्या होगी, ठीक है ना। अब तो बच्चे भी होते हैं छोटे छोटे, वो भी देखिए आप तो बहुत ही फैशन करने लगे हैं, तो वो भी उनका कुछ हिस्सा वो क्या होते हैं बालों को क्या रंगे हुए होते हैं ना, इसके ज़रिए से भी एज का तअय्युन हो जाएगा। और रेड आई है कंसिस्ट ऑफ है ना सिंदूर एम यू ए कहते हैं वर्मिलियन, अगर रेड डाई कोई यूज़ कर रहा है, ठीक है ना, तो जिसमें क्या है सिंदूर वगैरह जैसे इस्तेमाल होता है, तो इसके ज़रिए से भी क्या है कि मालूम हो जाएगा हाँ कि ये जो इसकी शादीशुदा ये फीमेल है और इसकी एज इसके अराउंड इतनी हो सकती है, ठीक है ना। शादी शादी की एज जो है कि बाईस साल या तेईस साल के बाद होती है, है ना, और इसके ज़रिए से ये मालूम हो जाएगा कि उसकी एज क्या होगी। तो चेंज अच्छा हाँ, तो इसको आप भी पढ़िएगा, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और आपको ऑक्यूपेशन मार्क है, ऑक्यूपेशनल मार्क में यानी अगर कोई बढ़ई है, अगर वो बढ़ई का काम कर रहा है तो ज़ाहिर बात है कि उसके जो होगा तो वो चूँकि वो बढ़ई का काम कर रहा है तो वो रंदा वगैरह खींचेगा या आरी वगैरह खींचेगा तो उसके हाथ तो इसी तरह से मजबूत होंगे, है ना। और उसको उसके अंदर आए, या कोई ऐसा ही पेशा का कर रहा है कि जो है कि जिसमें बहुत ही भारी भरकम चीज़ें उठाने का काम जो पल्लेदारी करता है, है ना, खासतौर अपने पीठ पे चीज़ों को ढोता है, तो जाहिर सी बात है उसके क्या है कि उसका जो बैक हिस्सा होगा वो उसी तरह से मजबूत होगा, है ना। तो उसके ज़रिए से मालूम हो जाएगा कि हाँ एज क्या होगी। अब कोई जाहिर सी बात है कि अगर अर्ली एज का है तो वो तो इतनी भारी चीज़ें उठा नहीं सकता, तो ये सब चीज़ें क्या है कि उसके अंदर बताएंगी। अब ये जो पांचवा पॉइंट है स्टूडेंट, स्टूडेंट तीसरा पॉइंट वो क्या है, स्कार। स्कार के ज़रिए से मालूम कैसे हो जाएगा, scar at the having marks of the deep wounds, है ना। स्कार किसमें पड़ता है, डीप वुंड्स के जो है उसके अंदर। The scars are devoid of hair follicle, है ना, स्वेट ग्लैंड एंड पिगमेंट। तो इसके ज़रिए से भी these scars are helpful in the identification the weapon used, कौन सा वेपन यूज्ड हुआ था, है ना, estimation of the age of incidence, यानी कि अगर किसी को किसी ने मारा, है ना, उसके बाद फिर उसके जो है कुछ उसका हेयर्स वगैरह या उसके वेपन्स जो था कौन सा इस्तेमाल किया, वो मारने के बाद भाग गया, तो अब ये मालूम हो जाएगा कि हाँ जो इस वेपन, ये जाहिर सी बात है कि कोई बड़ा इंसान ही होगा तभी वो, जैसे कुल्हाड़ी है भारी भरकम हो मिली गई मौके वारदात पे, तो ये मालूम होगा कोई बड़ा इंसान रहा होगा, है ना, जिसने कुल्हाड़ी, अब कोई बच्चे पर इल्ज़ाम लगा दिया नहीं इसने कुल्हाड़ी से इसको कत्ल किया, इसको मारा है, तो वो क्या है इसके ज़रिए से मालूम हो जाएगा कि हाँ वो इंसान बड़ा रहा जो कातिल था बड़ा था या एडल्ट था या कि जो है चाइल्ड एज का था। और फिर उसके बाद दूसरा है कि age of scar, scar vascular to avascular, यानी कि two week to two months के ज़रिए से भी मालूम हो जाएगा कि इसका एज अगर ज़ख्म भर चुका है ना, तो ये मालूम होगा कि जो है वास्कुलर टू एवास्कुलर, यानी two week to two months के दरमियान हो जाएगा। Tender to non tender two month above six month. अब ये चीज़ें स्टूडेंट पढ़ लीजिएगा, बहुत मुश्किल नहीं है, मैं समझता हूँ कि आप आसान है ना, सबको बस ये देखना है कि जो है कि <clears throat> किसके ज़रिए से मालूम किया जाता है कि वो एज है ना के अंडर में हेडिंग में आ रही है सारी चीज़ें, तो उसको एज के <coughs> तअय्युन के ताल्लुक से ये चीज़ें मालूम कर देंगे। अब एक तो medico legal importance of age, क्या है मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस, जैसे कि medico legal age is multifaceted, बहुत सारे उसके जो है पिक्योलियरिटीज़ हैं या कहिए कि उसके इम्पोर्टेंस है, ठीक है ना, तिब्ब कानूनी में, जैसे इन Identification ऑफ इंडिविजुअल, किसी शख्स की जो है कोई शख्स है उसकी शनाख्त में बहुत आसानी हो जाएगी, है ना, कि अगर किसी ने लिख दिया कि गुमशुदा हो गया उसका, अब वो बता रहा है कि किसी बड़े का गुमशुदगी लिखा दिया जबकि उसका बच्चा गुम हुआ था, है ना। तो अब इसके ज़रिए इसका है कि Identification के ज़रिए से मालूम हो जाएगा कि हाँ वो कौन से, किस उम्र में उसका जो है बच्चा गायब हुआ था। या unless the age of a person is determined the identity of the person live or dead stand in incomplete, यानी वो किस उम्र में गायब हुआ, फिर उसको वो लाइव होगा या वो मुर्दा हो चुका होगा, है ना, तो वो उसके ज़रिए से मालूम किया जाएगा। यही कि तिब्बी कानूनी अहमियत है इसकी। और क्या एम्ब्रायो एंड प्रेगनेंसी में देखा जाए तो उसमें क्या होता है कि कह रहे हैं कि the seven day of the fertilization ovum getting impregnated in the uterus is called as जो है एम्ब्रायो। तो यानी कि अगर किसी ने क्या किया कि अपने बच्चे को, है ना, ड्यूरिंग यूट्रस ही क्या कर दिया, मार दिया, है ना, women is said to be the यानी कि अगर जो है ये अर्ली टू प्रेगनेंसी, है ना, एम्ब्रॉय एंड प्रेगनेंसी करेंगे on the day of the fertilization, जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है, है ना, ओवम का और वो उसका स्पर्म का, तो उसके बाद क्या किया ओवम गेटिंग इम्प्रेगनेंट, वो नहीं कि वो क्या होता है कि वो फर्टिलाइज हो गया है, ठीक है ना। और उसके बाद उसको क्या कहते हैं कि it's called embryo and women is said to be pregnant, यानी कि अब वुमेन अब वो अपने बच्चे को जैसे मार दे रही है पेट में ही, है ना, तो उसमें क्या होगा कि ये होगा मालूम हो जाएगा कि नहीं कि वो बच्चा था ही नहीं, है ना, बना ही नहीं था, तो इसके गुजर कि उसने अपने पेट में किसी को कत्ल जरीन किया ही नहीं है ना, फीटस को उसने मारा ही नहीं, तो ये भी मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस के अंदर में आएगा। या फीटस एंड फीटिसाइड, या किसी ने जो है बच्चे को मारा है ना, उसकी और वजाहत कर रहे हैं उसकी, ठीक है, सेकंड लूनर मंथ में जैसे मान लीजिए ट्वेंटी एट वीक के, के दरमियान का अगर चाइल्ड है या फीटस है, तो अगर उसको कोई इंसान मार रहा है, है ना, उसका कत्ल कर रहा है, तो वो ये है ना, इसका कहते हैं कि ये जो है तो उसको यानी कि फिश है फिटोसाइड के अंडर में आएगा, यानी कि उसे कत्ल जनीन, इसने उस बच्चे को मार दिया। और इन्फेंटिसाइड कहते हैं कि deliberate and unlawful killing of a newborn or a child below the age of one year, कम से इस साल भर से कम का है, तो उसके दरमियान किसी ने किसी बच्चे को मार दिया तो वो किसके आएगा, इन्फेंटिसाइड उसका हुआ है, है ना, और इससे इस कंसिडर्ड इन्फेंटिसाइड। तो जाहिर सी बात है उस पर अगर किसी ने जिसने कत्ल किया है, चाहे उसके माँ बाप ने किया हो या किसी और ने किया, या चाहे नाजायज़ औलाद की समझ के किया, किया होगा, है ना, तो वो क्या होगा उसमें के अंडर में आएगा कि जो है इसकी ये एज थी और इसी एज के दरमियान जो है इसको मारा गया है, तो अभी वो यानी कि किसी का कत्ल किया गया एक तरह की कहिए। और फिर viable child section three hundred I P C after seven calendar months, है ना, कह रहे कि जो होता है twenty two hundred ten days, है ना, of the pregnancy fetus is called viable child, ठीक है ना। उससे दो सौ दस दिन का बच्चे को क्या कहेंगे कि ये बच्चा हो गया अपन का। Edit in impending of born and मतलब अगर ये पैदा होगा इस दरमियान, है ना, सात महीने में भी बच्चा अगर पैदा हो गया तो जाहिर सी बात है उसके अंदर ये सलाहियत रहेगी कि वो जो है अगर वो दुनिया में पैदा होता है, है ना, पैदा होकर दुनिया में आता है तो उसके अंदर ये इतनी सलाहियत होती है कि वो क्या है सर्वाइव कर जाए, है ना।
तो अगर कोई इसको ये कह देगा नहीं वो उस लायक था ही नहीं, वो मर गया था, है ना, और सर्वाइव नहीं हो सकता था इसलिए हमने उसे मार दिया, तो अब ये क्या है कि वो कहा जाएगा नहीं कि सात साल के सात कैलेंडर मंथ का जो है टू हंड्रेड टेन डेज़ के दरमियान हो चुका है, तो उसको अगर आपने मारा तो जाहिर बात है वो मुजरिम होगा, है ना, जो उसको कत्ल करने की कोशिश किया होगा। As it can life independently of born and है ना किलिंग ऑफ वाइबल चाइल्ड, है ना, to the offence of the infanticide, यानी कि कत्ल जनीन का अंडर में वो आएगा कि उसने जो है उसको कत्ल किया है। अब ये करेंगे medico legal termination of pregnancy act ये होता है एमटीपी, यानी कि किस एज में जो है ये होता है कि अगर मान लीजिए बच्चा की इस तरह है कि किसी ने किसी के साथ ज़्यादती कर दी है ना, और मालूम हुआ कि वो बच्ची प्रेगनेंट हो गई, अब वो कभी इसमें अब जाहिर बात है कि वो बच्चा तो उसका है, उसको तो रखना नहीं है, है ना, उसको तो उसके साथ ज़्यादती हुई थी तब उसको हमल हो गया, तो अब उसको ये कर दिया जाएगा भाई वो मेडिकल टर्मिनेशन यानी कि उसके ज़िंदगी बाकी रखने के लिए क्या किया जाएगा कि वो बच्चा होगा पैदा होगा तो किसका होगा, है ना, ये नहीं मालूम है। तो इस सब चीज़ों कंडीशन से बचने के लिए क्या किया जाएगा, उसको ये दिक्कत दिया जाएगा कि हाँ भाई वो बच्चे को क्या इस्क़ात हमल कर रहे हैं, है ना, या अबॉर्ट करा दे। तो उसके ताल्लुक से इसमें देखिए कि including MTP decision of the one doctor is allowed up to twelve week. अगर ट्वेल्व वीक तक का जनीन है, है ना, फीटस है, तो एक डॉक्टर को अलाउ किया जाएगा कि क्या करें कि वो इंट्रायूटेराइन लाइफ जो है, है ना, ऑन बियॉन्ड दिस पीरियड अगर है तो एक डॉक्टर के अंडर में ये चीज़ क्या हो सकती है। अगर इससे ऊपर चला गया है तो फिर decision is allow by two doctors, doctor के जो डिसीजन हो जाएगा, अगर उन्होंने लिख के दे दिया कि हाँ ये आप N T P M T P करा सकते हैं, यानी कि अबॉर्ट करा सकते हैं, तो, तो क्या है कि वो उसको अबॉर्ट एक तरह की परमिशन मिल जाएगी तब, नहीं तो अदरवाइज अगर वो बिना परमिशन के वो कोई अबॉर्ट कराता है तो क्या है कि कानूनन वो मुजरिम कहलाएगा। ठीक है, किसके एक, एक, एक्ट है, एक्ट है nineteen seventy six. However beyond five years है ना, लूनर मंथ, वो अगर कोई ट्वेंटी वीक्स की प्रेगनेंसी है, एमपीटी इज़ नॉट डन, यानी कि इसके दरमियान एमपीटी नहीं की जाएगी क्योंकि वो मुजरिम हो जाएगा, इजाज़त भी नहीं दी जाएगी, मतलब चाहे तो एक डॉक्टर हो चाहे दो डॉक्टर हो, है ना, किसी का अनलेस अदरवाइज कोई ऐसी कंडीशन हो जाए कि जो है ये बहुत ही मतलब है कि आपको जो है माँ को बचाना ही है ना, बच्चा को नहीं बचाना है, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में क्या कि उसको फिर उसको फैसला लिया जाएगा और जो है वो एमटीपी की इजाज़त दी जाएगी अगर ये ऐसी कंडीशन कोई पैदा होती है तो। ओके स्टूडेंट, तो ये थी अब तक की जो हमारा चल रहा है Identification का पार्ट, Identification का हिस्सा है ना, अब हम उसको कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, हालांकि चूँकि बड़ा पार्ट है। अब इसके बाद हम लोग जो पढ़ेंगे वो पार्ट थ्री तो हो, हो मुकम्मल हो जाएगा अब तो आपने पढ़ लिया। अब तो फोर्थ पार्ट आएगा, वो है एक्वायर्ड, सॉरी सॉरी वो है फोर्थ पार्ट, मैं एक बार देख लेता हूँ। हाँ, फिंगरप्रिंट सिस्टम, तो हम फिंगरप्रिंट के ताल्लुक से आपको पढ़ाएंगे, है ना। वहाँ पे लिख देंगे Identification और पार्ट फोर, और उसके अंडर में आप सब हेडिंग रहेगी फिंगरप्रिंट के, उसको हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि स्टूडेंट आपके लिए इतना काफ़ी लंबा हो गया ये लेक्चर, है ना, और हर सिलेबस तो ज़्यादा ही है, तो इसलिए हम धीरे धीरे कोशिश कर रहे हैं कि आप इसको पढ़िए, है ना, देखिए भी, समझने की कोशिश करिए। अगर नहीं भी समझ में आता तो इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है। फिर आप जब कॉलेज में लौटेंगे, है ना, आप लोग सब लोग तो आएंगे, हम लोग इसको फिर से डिस्कस करेंगे। ऐसा नहीं है कि मैंने अगर रिकॉर्ड कर दिया है, यूट्यूब पे पब्लिश कर दिया है तो बस अब मेरे लिए नहीं है, नहीं भाई ऐसा नहीं है। मैं तो बस इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको अगर अभी रमज़ान की भी छुट्टी हो जाएगी, ठीक है ना, उसमें भी आपको टाइम मौका नहीं मिलेगा कि मतलब जो है यहाँ कॉलेज तो आएंगे नहीं आप लोग सब लोग, तो उस वहाँ भी बैठिए तो वहाँ भी वक्त निकालिए, उसको भी पढ़ दिए, ताकि एक जहन बना रहे पढ़ने लिखने का, है ना। जब एग्ज़ाम आए तो आपको प्रॉब्लम और दिक्कत ना हो। हमारा मेन मोटो यही है, ठीक है, हमारा मेन मकसद भी यही है कि पढ़ने लिखने से हमारा ताल्लुक बना रहे, बाकी चीज़ें हम इंजॉय भी करें लाइफ में, है ना, इबादतें भी करें, नमाज़ भी पढ़ें, और भी जो ज़िंदगी ज़िंदगी की ज़रूरत है उसको भी पूरा करें। ओके स्टूडेंट, तो हम मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में, है ना। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।